नारायण दोस्तों, Akshar plant and planters में आप लोगों का स्वागत है। आज हमारा जो टॉपिक हमने रखा है डिस्कशन के लिए वो रखा है कि जैसे अपन ग्राफ्टिंग करते हैं तो ग्राफ्टिंग करते टाइम अपन टेप से बांधें या जैसे ग्लू से, आजकल काफ़ी लोग बताते हैं कि ग्लू से अपन पेस्टिंग कर लें, तो ये दोनों टॉपिक के ऊपर अपन जो आज बात करेंगे, फ़ायदे नुकसान और कौन सा वाला बेहतर है इनमें से करने में, तो उसी के बारे में आज का हमने वीडियो प्लान किया है। दोस्तों, Akshar plant and planters आपका अपना चैनल है, आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो शेयर किया कीजिए, लाइक किया कीजिए, और चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल आप सब्सक्राइब करें कृपया करके। तो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं और उससे पहले मैं दिखा दूँ आपको, ये दो ग्राफ्ट किए हुए हैं मैंने पहले से, एक तो वी ग्राफ्ट किया है और एक फ्लैट ग्राफ्ट किया है। तो ये वाले जो हैं सिंपली जो अपन ग्राफ्ट करते हैं वो वाले किए हुए हैं। और ग्लू से अपन जब करते हैं दोस्तों, तो ग्लू से करने में कहाँ प्रॉब्लम आती है उसके बारे में ही आज हम बात कर रहे हैं मेनली। तो ग्लू से दोस्तों सबसे मोटी जो प्रॉब्लम आती है वो आती है कि जो ग्राफ्टिंग एरिया है उसके अंदर ग्लू घुस जाता है। कई बार ग्लू जो होता है बहुत स्पीडली स्प्रेड करता है और अपन ने जैसे दो पोर्शन पे ग्राफ्ट किया, जैसे मैं इससे आपको बता देता हूँ, ये जैसे ये समझ लीजिए ये अपना सियोन है और ये हमने ऊपर ग्राफ्ट किया और ये साइड में जब अपन ग्लू लगाते हैं तो वो ग्लू जो होता है ग्राफ्टिंग पोर्शन में इंसर्ट कर जाता है और इंसर्ट होकर के और वो जो है एक तरीके की ऐसी परत बना देता है जो इंसुलेटेड परत होती है। इंसुलेटेड मतलब वो ऐसी परत फॉर्म हो गई जिसको जो है आपसरी में जो कनेक्टिविटी है अडेनियम की वो पॉसिबल नहीं हो पाती। मैं एक और से आपको दिखाता हूँ, देखिए वो वाला उठाई के लेके आओ। तो दोस्तों जैसे ये अभी मंगवाया मैंने प्लांट, इसके अंदर क्या था देखिए, जैसे आप देख पा रहे होंगे कि हमने जो है ये नीचे वाला तो जो है कटिंग ग्रोन था और कटिंग ग्रोन के ऊपर जो है दूसरा प्लांट हमने ग्राफ्ट किया हुआ है और ये वाला जो है ग्राफ्ट यहाँ पे, ये वाला जो प्लांट है यहाँ पे ग्राफ्टेड है। तो दोस्तों ये वाला प्लांट प्लांट जो है यहाँ पे ग्राफ्टेड है, जैसा अपन बात कर रहे थे। ये मैंने ग्लू से ही करने की कोशिश कर दी, मगर ग्लू से क्या हुआ इसमें प्रॉब्लम कि ये जो आप देख पा रहे होंगे कि ये जो पोर्शन ये जगह छोड़ दिया है, जो जगह छोड़ दिया है प्लांट ने अपनी मेन लोकेशन से, वो जगह छोड़ने का कारण जो था वो ग्लू ही था। मेरा विचार यूँ था कि जैसे प्लांट ऊपर का भारी है और नीचे जो है पोर्शन में जगह कम है तो अपन जो है कि ग्राफ्ट करेंगे तो ये ईज़िली इसके ऊपर सेट हो जाए। तो दोस्तों ये जो है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जगह छोड़ दी, मगर अपन जब इसको बांध करके ग्राफ्ट करते हैं तो शायद वो ज़्यादा अच्छा होता है। एक तो क्या होता है बांधने से क्या होता है, जब अपन टाई करते हैं ग्राफ्टिंग टेप, तो ग्राफ्टिंग टेप बांधने की वजह से जो है एक तो उसमें एरेशन की जगह नहीं रहती है। मेनली जो ग्राफ्टिंग का एक जो मोटा फंडा है कि ग्राफ्टिंग में जो अपने को रखनी चाहिए प्रिकॉशन, वो यही है कि जो है ग्राफ्ट पोर्शन के बीच में जो है एरेशन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जीरो एरेशन होएगा उतनी ही हंड्रेड परसेंट ग्राफ्ट रहेगी। जैसे मैं आपको इस डायग्राम से आपको बता देता हूँ ड्रॉ करके। समझ लीजिए ये ग्राफ्ट वाला पोर्शन है जिसके ऊपर अपने को ग्राफ्ट करना है और इसके ऊपर अपन जैसे समझ लीजिए दूसरा अपन ने ये ऊपर इस पर ग्राफ्ट किया, तो जब अपन साइड में ग्लू लगाएंगे, इधर समझ लीजिए इधर अपन ने ग्लू लगाया इसको ग्राफ्ट सेट करने के लिए, तो इतने से ग्लू से जो है ये ग्राफ्ट चिपकेगी नहीं कभी भी। आप कितनी कोशिश कर लें, बिल्कुल साइडों में आप थोड़ा थोड़ा ग्लू लगा दें और सोचें कि अपना आपका जो ऊपर का पोर्शन है वो चिपक जाए, तो पहली बात तो वो चिपकेगा नहीं। और अगर आप थोड़ा सा भी इसमें इंसर्ट करने की कोशिश करेंगे यहाँ पे ग्लू, तो ये वाला पोर्शन जो ग्लू के कांटेक्ट में आएगा वो जो है इंसुलेटेड हो जाएगा और वो उसकी कनेक्टिविटी जो है प्लांट से ख़त्म हो जाएगी। फिर बाद में जब प्लांट जो है आप उसको जो रिमूव करेंगे टेप, बाद में जैसे अपन देखेंगे इसको, तो यहाँ पे जो है ये जगह रही जाएगी जहाँ पे जो है अपन ने ग्लू लगाया। जैसे इस प्लांट में भी आप देख पा रहे होंगे, जैसे मैं आपको बता ही रहा था कि जहाँ जहाँ ग्लू लगेगा वो जगह जो है एकदम ऐसी हो जाती है वाटर प्रूफ टाइप, और वो जो है कनेक्टिविटी ख़त्म कर देती है। अब हम अगली बात करें कि जैसे समझ लीजिए दो पोर्शन को अपने को ग्राफ्ट करना है आपसरी में, तो आप सिर्फ इनको जो है ग्लू से करने से क्या होगा दोस्तों कि आप कितनी कोशिश कर लें, आप इतनी स्मूथ सरफेस नहीं बना सकते जितनी स्मूथ सरफेस अपने को चाहिए होती है। जैसे मैंने ड्रॉ भी किया तो भी आपको समझ आ रहा होगा, मैं एक दूसरे पेज पे आपको ड्रॉ करके वापस बताता हूँ। देखिए कि समझ लीजिए कि एक पोर्शन तो ये है और एक पोर्शन ये है, इन दोनों को अपने को ग्राफ्ट करना है, तो भी जैसे मैंने जैसे लाइन खींची है ऐसे ही अपन कट करते टाइम भी जो है ब्लेड से या चाकू से कट करते हैं, तो जितनी समझ लीजिए कि मैंने लाइन सीधी खींची, लगभग इससे ज़्यादा सीधा जो है वो कट भी नहीं आता है। और कट में जब अपन इन दोनों को जो है आपसरी में जोड़ने की कोशिश करेंगे, ग्राफ्टेड पोर्शंस को, जो सियोन है समझ लीजिए ये सियोन है और ये जो है ऊपर का ये जो है मदर प्लांट है और ये सियोन है अपने, तो अपन इन दोनों को जोड़ेंगे और सिर्फ यहाँ से अपन ने जोड़ दिया तो ये जो है हंड्रेड परसेंट जो है कनेक्टिविटी की पॉसिबिलिटीज़ नहीं होती कि ये जो है अपने दोनों पोर्शन जो है हंड्रेड परसेंट कनेक्टे कनेक्टेड हो जाएं, सिर्फ पेस्टिंग की वजह से, जो अपने पेस्टिंग करी सिर्फ उसकी वजह से जो है हंड्रेड परसेंट कनेक्टिविटी इसमें नहीं आ पाएगी। और दूसरी बात आपको एक और दोस्तों कि जैसे इस वाले में आप देख रहे होंगे, जैसे मैं इससे आपको बता दूं कि समझ लीजिए अपन ने इसको ग्राफ्ट यहाँ से पेस्टिंग कर दी होती और ये वाला जो ऊपर का पोर्शन है ये खुला ही अपन छोड़ देते, ये वाला पोर्शन अपन खुला छोड़ देते तो इसका मॉइस्चर लॉस ऊपर से हो जाता, तो भी अपने को जो है इसको पॉलीथीन से कवर करने की ज़रूरत थी। भले आप पेस्टिंग कर लेते तो भी आपको ज़रूरत थी पॉलीथीन से कवर करने की। तो आप सिर्फ समझ लीजिए कि पेस्टिंग करके अपन ग्राफ्टिंग कर लें तो ये मेरी तरफ से जो है मैं तो नहीं मानता कि कोई ऐसा अच्छा प्रोसीजर है कि आप पेस्टिंग करके ग्राफ्टिंग कीजिए, क्योंकि जैसे मैंने दिखाया है आपको अच्छा खासा मैंने इसमें ग्राफ्ट किया था, पर इसमें बांधने की जगह नहीं थी इस प्लांट में, तो मैंने इसको जो है इस तरीके से किया।
तो दोस्तों ये कुछ एक बातें हैं, जैसे अपन ग्राफ्टिंग के बारे में अभी दो तीन वीडियोस में बात कर ही ले हैं लगातार, तो मेरे को लगा आप लोगों को मैं बता दूं, क्योंकि एक बार बीच में अभी प्रश्न भी आया था कि सर मैं ग्लू से कर लूँ और फिर उसको रैप करना ज़रूरी है क्या, या करूं क्या उसको। तो ये बातें अपन ध्यान रखेंगे तो अपना जो है ग्राफ्ट हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होगा। और नई नई टेक्निक्स आप अपनाइए, नई टेक्निक्स अपनाने का मना नहीं है, नए नए एक्सपेरिमेंट्स करके देखिए। अडेनियम बहुत पॉसिबिलिटी होती है अडेनियम पे एक्सपेरिमेंट करने की। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही, छोटी छोटी बातें थी, मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो वीडियो आपको पसंद आता तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।